हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आज जो अपना टॉपिक रहेगा वो रहेगा बॉडी टिश्यू। जैसे कि आपने देखा है पिछली क्लासों, क्लासेस में अपने सेल जो टॉपिक है वो पूरा कंप्लीट कर लिया है, उसके जो क्वेश्चंस है वो भी कंप्लीट कर लिया है। तो आज से नया टॉपिक स्टार्ट होगा नए जोश के साथ में। तो आज का जो टॉपिक है बॉडी टिश्यू, ठीक है। तो सेल के बाद में क्या आता है, टिश्यू आता है। बोरिंग क्लासेस नहीं है कि यानी कि टिश्यू एक ऐसा टॉपिक है जो, जो जिसको सबको क्या लगता है, ये बोरिंग टॉपिक लगता है, बट आज ये इंटरेस्टिंग टॉपिक बना के लेके आए हैं आपके सामने कि समझना कि जो बॉडी टिश्यू है, कि अपनी जो बॉडी है, मैंने पहले भी बताया था कि मिलियन ऑफ सेल्स से मिलके क्या बनी है, बॉडी बनी है, ठीक है। बट कैसे, किस तरीके से, किस मैनर से बनी है, मैंने आप वो भी बताया था आपको कि किस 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 लेवल से बनते हैं। तो जैसे कि फर्स्ट मैंने बताया था पहले केमिकल लेवल, फिर सेलुलर लेवल, फिर सेलुलर के बाद में टिश्यू लेवल, ऑर्गन लेवल, फिर सिस्टम लेवल एंड कंप्लीट पूरा वो बॉडी हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही सेकंड टॉपिक आता है अपना, यानी कि बॉडी टिश्यू। तो आपको सबको पता है ग्रुप ऑफ सेल, उसको क्या बोलते हो आप, टिश्यू बोलते हो, ठीक है। बट किस तरीके से अपन इसको पढ़ेंगे, कितने कितने टाइप के टिश्यू प्रेजेंट होंगे, पूरी बॉडी है अपनी कौन कौन से टिश्यू से मिलके बनी है, वो चीज आज अपन देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो बी कंसंट्रेशन होके सुनना है और देखना है कि जैसे कि अपन टिश्यू की बात करें, बॉडी टिश्यू की, तो आपको पता है कि group of, group of cell, group of cell, but क्या याद रखना है, सिमिलर, सिमिलर बाय सिमिलर रहनी चाहिए, यानी कि ग्रुप ऑफ सेल तो है बट क्या अलग-अलग सेल के ग्रुप को ही क्या बोल दोगे आप, टिश्यू बोल दोगे कि नहीं, ठीक है। टिश्यू कब बनता है, टिश्यू जब बनता है जब ग्रुप ऑफ सेल रहेगा, ठीक है, साथ में ही वो सेल कैसी होनी चाहिए, सिमिलर होनी चाहिए। किस किस चीज में सिमिलरिटी होनी चाहिए सेल की, ओरिजिन में, ओरिजिन यानी कि ऐसी सेल जिनकी क्या है ओरिजिन, यानी उनकी उत्पत्ति है वो सेम जगह से हुई है, ठीक है। सेकंड बात स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर यानी कि उनकी स्ट्रक्चर भी मिलनी चाहिए आपस में, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन, समझ में आ रही है बात, यानी कि आप टिश्यू किसे बोलोगे, ग्रुप ऑफ सेल को तो बोलोगे, बट ऐसे ग्रुप ऑफ सेल यानी ऐसे सेल के ग्रुप को जिनकी ओरिजिन, स्ट्रक्चर एंड फंक्शन क्या हो, समान हो या एक जैसी हो, उसके ग्रुप को ही आप क्या बोल सकते हो, टिश्यू बोलोगे आप। समझ में आ रही है बात, ठीक है। नेक्स्ट बात निकालते हैं अपन इससे कि जैसे टिश्यू वर्ड है, ठीक है, टिश्यू जो वर्ड है जो वो दिया था या टिश्यू के बारे में जानकारी दी थी वो किसने दी थी, ठीक है, तो याद रखना है आपको बाइचेट, बाइचेट ने। समझ में आ रही है बात? बाइचेट का पूरा नाम क्या है? मेरी, बट पूरा नाम याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। फ्रेंकोइज जेन या जेवियर बाइचेट। समझ में आ रही है बात कि जो बॉडी टिश्यू है, जो टिश्यू वर्ड है, टिश्यू जो वर्ड है वो किसने दिया है? बाइचेट याद रखना है आपको। क्या याद रखना है? बाइचेट याद रखना है। पूरा नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, बाइचेट से आपको समझ में आ जाएगा या आपको याद हो जाएगा, ठीक है। बाइचेट याद रखना है। तो टिश्यू वर्ड दिया है, ठीक है, तो अपन एक चीज और देखते हैं कि जो टिश्यू की स्टडी है, स्टडी या बोल सकते हो study of the tissue, study of tissue, इसको क्या बोलोगे आप? समझ में आ रही है बात? जैसे कि पिछली क्लासेस में हमने देखा था कि स्टडी ऑफ सेल को क्या बोला था आपने? साइटोलॉजी। उसके फादर को क्या बोला था आपने? रॉबर्ट हुक, ठीक है। ऐसे ही स्टडी ऑफ द टिश्यू उसको क्या बोलोगे आप? हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी। समझ में आ रही है बात? उसको क्या बोलोगे आप? हिस्टोलॉजी, ठीक है। और हिस्टोलॉजी जो वर्ड दिया है, सॉरी, हिस्टोलॉजी वो जो वर्ड दिया है वो वर्ड किसने दिया है, ठीक है। तो ये जो हिस्टोलॉजी वर्ड या बोल सकते हो ये जो टर्म दी है, ये जो टर्म दी है वो किसने दी है, वो साइंटिस्ट का भी नाम याद रखना, वो दी है पॉल मेयर, पॉल मेयर। ये क्रिकेट का काइल मेयर नहीं है, ये है साइंटिस्ट पॉल मेयर। समझ में आ रही है बात कि जी पॉल मेयर ने तो क्या दिया, डोंट बी कंफ्यूज, कंफ्यूज नहीं होना है आपको कि पॉल मेयर ने तो हिस्टोलॉजी एक टर्म दी है, टर्म नाम दिया है। सेकंड बात, जो स्टडी ऑफ टिश्यू है को बोला गया है हिस्टोलॉजी, जो वो टर्म दी है पॉल मेयर ने। नेक्स्ट बात, जो टिश्यू है, टिश्यू के बारे में बताया किसने, बाइचेट ने। तो इन दोनों में से आप मुझे बता सकते हो फादर ऑफ द हिस्टोलॉजी आप किसे बोलोगे आप? क्वेश्चन क्या है अपना, फादर ऑफ हिस्टोलॉजी।
हिस्टोलॉजी किसे बोलोगे आप? तो इसमें आप टिश्यू के बारे में किसने बताया है? बाइचेट ने। तो बाइचेट को ही आप क्या बोलोगे आप? फादर ऑफ हिस्टोलॉजी। समझ में आ रही है बात? याद रखना है आपको, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि BODY TISSUE के बारे में अपन ने थोड़ा सा पता किया है कि ग्रुप ऑफ सेल को सिमिलर होनी चाहिए ओरिजिन, स्ट्रक्चर और फंक्शन में, उसको आपने BODY TISSUE बोल दिया है। और बाइचेट ने, या बोल सकते हो फादर ऑफ दिस हिस्टोलॉजी किसे बोला गया? बाइचेट को। और हिस्टोलॉजी वो जो वर्ड दिया है वो किसने, या टर्म दी है वो किसने दी है? पॉल मेयर ने, ठीक है। इसके बाद में अपन चलते हैं इसके टाइप की तरफ। डेफिनेशन याद रहेगी सभी को, ठीक है। अब देखते हैं इसके टाइप। तो टाइप थोड़ा देखने की कोशिश करना कि बॉडी में पूरी बॉडी जो अपनी बॉडी है HUMAN BODY, वो टोटल ही चार टाइप के टिश्यू से मिलके बनी होती है। मिलियन ऑफ सेल्स तो रहती है, बट मिलियन ऑफ सेल्स मिलके only four type of tissue बनाती है। समझ में आ रही है बात? कितने टाइप? जैसे कि अपन टाइप की बात करें तो समझने की कोशिश करना कितने टाइप है, फोर टाइप। देखिए जैसे कि फर्स्ट क्या बताओगे? एपिथेलियल, एपिथेलियल टिश्यू। फर्स्ट कौन सा टाइप होगा? चार टाइप में से फर्स्ट टाइप है एपिथेलियल टिश्यू। सेकंड टिश्यू बताओगे आप कनेक्टिव टिश्यू, एंड थर्ड बताओगे आप मस्कुलर टिश्यू, एंड लास्ट बोलोगे आप नर्वस टिश्यू। समझ में आ रही है बात? चार टाइप के टिश्यू बताया है मैंने कि टोटल HUMAN BODY है वो ओनली फोर टाइप के टिश्यू से मिलके बनी होती है। समझ में आ रही है बात? अब देखते हैं सेकेंड, थर्ड एंड फोर, ठीक है, यानी कि चार टाइप के टिश्यू से मिलके बॉडी बनी है। अब समझना इनका अमाउंट कितना परसेंटेज बोल सकते हो आप, यानी कि कौन सा टिश्यू कितने परसेंटेज है बॉडी के अंदर वो देखते हैं। तो आपसे पूछा जाए, यानी कि आपको पता होगा कि क-, सबसे ज्यादा, ठीक है, जो अपना दिखता है वो क्या दिखती है, मसल्स वगैरह दिखती है। तो सबसे ज्यादा बोलेंगे अपन किसे, मस्कुलर टिश्यू को। कितना परसेंट? फिफ्टी परसेंट। समझ में आ रही है बात? यानी कि टोटल ऑफ BODY TISSUE का फिफ्टी परसेंट टिश्यू कौन सा होता है? मस्कुलर टिश्यू होता है। कौन सा टिश्यू होता है? मस्कुलर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, उसके बाद में होता है कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है, कितना परसेंट? Thirty percent.
समझ पा रही है बात? यानी कि कनेक्टिव टिश्यू बॉडी में कितना परसेंट होता है? थर्टी परसेंट होता है। और मस्कुलर टिश्यू कितना परसेंट होता है? फिफ्टी परसेंट होता है। ठीक है, वन बाई वन समझते हैं। उसके बाद में बचा कितना? ट्वेंटी परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट में से टेन परसेंट होता है कौन सा? एपिथेलियल टिश्यू। एंड रिमेनिंग कितना बचा? नर्वस टिश्यू कितना, ये भी कितना रहेगा? टेन परसेंट। समझ में आ रही है बात? टोटल HUMAN BODY है, ठीक है, वो only four type of tissue से मिलके बनी होती है। First epithelial tissue, second connective tissue, third muscular tissue and fourth nervous tissue. यदि अपन अमाउंट की बात करें तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ किसका प्रेजेंट होगा? मस्कुलर टिश्यू का होगा। समझ में आ रही है बात? मैक्सिमम अमाउंट किसका होगा? मस्कुलर, और मिनिमम में क्या आ जाएगा? नर्वस और एपिथेलियल टिश्यू। ठीक है, उसके बाद में जैसे कि इससे अपन दो क्वेश्चन बनाते हैं, इससे दो क्वेश्चंस बनते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन बनता है maximum amount of tissue in body. एक क्वेश्चन तो ये बनता है, यानी maximum amount of tissue in HUMAN BODY, यानी कि मैक्सिमम अमाउंट में कौन सा टिश्यू प्रेजेंट होगा। सेकंड क्वेश्चन बनता है, हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये वाले, कि most abundant tissue in body. ये दो क्वेश्चंस इन इससे बनेंगे ऐसे। ठीक है, तो जो फर्स्ट है मैक्सिमम अमाउंट ऑफ टिश्यू, ये तो आपको साफ नजर आ रहा है कि 50% कौन सा है? मस्कुलर। तो इसका आंसर क्या होगा? मसल्स टिश्यू। ठीक है, नेक्स्ट मोस्ट एबुंडेंट, ठीक है, मोस्ट एबुंडेंट प्रचुर मात्रा में बोल सकते हो, मोस्ट एबुंडेंट टिश्यू कौन सा होगा, जरूरी टिश्यू कौन सा होगा इन चारों में से, तो बताइए कौन सा होगा। इसमें आप बोलोगे कनेक्टिव टिश्यू। अरे भैया ऐसा क्यों, आपने एपिथेलियल को क्यों नहीं बोला, कनेक्टिव को क्यों, सॉरी मस्कुलर को क्यों नहीं बोला, नर्वस को? अरे समझने की कोशिश करना, मोस्ट एबुंडेंट में नाम आएगा किसका? कनेक्टिव का। एग्जाम्पल जैसे कि मान लेते हैं कि ब्लड है, आगे पढ़ाएँगे अपन ब्लड भी, तो ब्लड है, ब्लड एक प्रकार का कौन सा टिश्यू है, जैसे कि पूछा जाए कि ब्लड इनमें से कौन सा टिश्यू है, तो ब्लड रहेगा कनेक्टिव टिश्यू। ब्लड भी क्या है, एक टाइप का कनेक्टिव टिश्यू है। जब कनेक्टिव टिश्यू के टाइप पढ़ेंगे अपन तब बताएँगे ब्लड is also कौन सा टिश्यू है, कनेक्टिव टिश्यू। कौन सा टिश्यू होगा वो? Liquid connective tissue. Blood कैसा होता है? लिक्विड, इस वजह से लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है। इस वजह से ही कनेक्टिव टिश्यू को क्या बोला गया है? मोस्ट एबुंडेंट टिश्यू बोला गया है। क्वेश्चन याद रखना है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैक्सिमम अमाउंट में तो आपने मस्कुलर टिश्यू को रखा है और एबुंडेंट में रखोगे आप किसे? कनेक्टिव टिश्यू को। ठीक है, अब अपन चलते हैं वन बाय वन टिश्यू के बारे में पढ़ेंगे। अब सबसे पहले स्टार्ट करेंगे एपिथेलियल टिश्यू को। कौन सा टिश्यू स्टार्ट करेंगे? एपिथेलियल टिश्यू। मैंने बता दिया है पूरी बॉडी ओनली चार टाइप के टिश्यू से मिलकर बनी होती है। ये चार टाइप के टिश्यू अपन पढ़ लेंगे तो अपन को ये पता चल जाएगा कि नाक है वो कौन से टिश्यू से मिलके बनी है, हाथ है कौन से टिश्यू से मिलके बने हैं, अंदर के जो ऑर्गन है, स्टमक हुआ, पेनक्रियाज हुआ, ये सब है वो किस किस ऑर्गन से सॉरी किस किस टिश्यू से मिलके बना होता है, समझ में आ रही है, और कौन सी उसमें सेल प्रेजेंट होती है। यानी पूरी HUMAN BODY के बारे में ये चार टिश्यू अपन को कंप्लीट बता देंगे। समझ में आ रही है बात? तो अपन चलते हैं वन बाय वन टिश्यू से। तो फर्स्ट अपना जो टिश्यू जो करेंगे अपन वो करेंगे एपिथेलियल टिश्यू। बात करते हैं एपिथेलियल या एपिथेलियम भी बोलते हो इसे, एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, देखो रटना नहीं है बिल्कुल भी, मैं स्टार्टिंग से बोलता आ रहा हूँ रटना नहीं है, वन बाय वन सब स्टेप बाय स्टेप आपको समझने, समझते चलना है, ठीक है। तो एपिथेलियल तो वर्ड को तोड़ लो, समझ में आ जाएगा, ठीक है। वर्ड को तोड़ते हैं, एपी प्लस थीलिया, दो वर्ड निकले हैं, एपी प्लस थीलिया, ठीक है। एपी का मीन्स क्या होगा? एपी का मीन्स होता है अपॉन, एंड थीलिया का मीन्स होता है ग्रोथ। समझ में आ रही है बात? ठीक है। यानी कि बोला जाए कि एपिथेलियल टिश्यू का मतलब क्या होता है? अपॉन ग्रोथ, ठीक है। एपी का मीन्स क्या बोला है? अपॉन और ग्रोथ, यानी ऐसा टिश्यू वो दूसरे टिश्यू के ऊपर क्या करेगा? ग्रोथ करेगा। समझ में आ रही है बात? ऐसा टिश्यू, अपॉन का मतलब क्या होता है? ऊपर, और ग्रोथ का मतलब ग्रोथ करेगा, यानी दूसरे टिश्यू के ऊपर ग्रोथ करेगा, वो कौन सा टिश्यू कहलाता है? एपिथेलियल टिश्यू कहलाता है। इतना सा समझना है। नेक्स्ट बात चलते हैं, जो एपिथेलियल टिश्यू है, ठीक है, तो समझने की कोशिश करना, जितने भी ऑर्गन है उनकी लाइनिंग स्ट्रक्चर, उनके क्या है, लाइनिंग स्ट्रक्चर बोल सकते हो, और कवरिंग स्ट्रक्चर, जैसे कि बोल सकते हो all covering and lining structure किसकी बनी होती है? एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है। रटना नहीं है, कवरिंग एंड लाइनिंग स्ट्रक्चर किसकी बनी होती है? एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है। नेक्स्ट बात एपिथेलियल टिश्यू के अंदर करते हैं अपन। इस टिश्यू के अंदर समझने की कोशिश करना, ये वाले टिश्यू के अंदर, ये वाले टिश्यू के अंदर बोल सकते हो आप Blood vessels and lymph vessels absent होती है। तो एक क्वेश्चन तो यहां से भी बन जाता है आपका, ठीक है। ऐसा कौन सा टिश्यू है जिसमें blood vessels and lymph vessels क्या होती है, एब्सेंट होती है। समझ में आ रही है बात? यानी कि एपिथेलियल टिश्यू के अंदर ब्लड वेसल्स और लिम्फ वेसल्स क्या होती है, एब्सेंट होती है। नेक्स्ट बात, इसके अंदर रिच अमाउंट ऑफ रिच या बोल सकते हो रिच ऑफ नर्व सप्लाई होती है। अरे ब्लड सप्लाई और लिम्फ सप्लाई तो क्या है, एब्सेंट है, सप्लाई नहीं बोल सकते हो, यानी कि वेसल्स सप्लाई नहीं बोलोगे, यानी ब्लड सप्लाई नहीं होगी तो यानी कि वो डेड हो जाएगी सेल तो। But blood supply sorry blood vessels और लिम्फ वेसल्स क्या होती है, एब्सेंट होती है, ठीक है। Next, rich amount of nerve supply देखने को मिलती है किसके अंदर, एपिथेलियल टिश्यू के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलती है। नेक्स्ट बात करते हैं इसी के अंदर कि अब इसके थोड़े अपन क्या देख लेते हैं, जैसे कि अभी मैंने ये लाइन को देखिए, all covering and lining structure, जैसे कि समझिए ये, ये कोई ऑर्गन है, एग्जांपल में मानिए ये कोई ऑर्गन है, ठीक है। ऑर्गन की एक लाइनिंग स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, इनर लाइनिंग वाला, समझ में आ रही है बात, इनर लाइनिंग, ठीक है। और एक क्या बता रहा हूं मैं, कवरिंग, क्या बता रहा हूं, कवरिंग, समझ में आ रही है बात। ऑर्गन की एक तो लाइनिंग और एक कवरिंग कौन से टिश्यू की बनी होती है, एपिथेलियल टिश्यू की, समझ में आ रही है बात, ठीक है। अब आगे चलेंगे अपन कि एपिथेलियल टिश्यू कितने टाइप के होते हैं और कौन-कौन सी जगह वो प्रेजेंट होते हैं, जिससे अपन को क्लियरली समझ में आएगा। अभी तो बस इतना सा प-, आपको जानना है कि एपिथेलियल टिश्यू का मतलब क्या होता है। एपी का मीन्स अपॉन और थीलिया का मीन्स ग्रोथ, किसी दूसरे टिश्यू पे क्या करेंगे, ये ग्रोथ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात क्या करेंगे, all covering and lining structure किसकी बनी होती है, बोल सकते हो all covering and lining structure of organ, of organ, समझ में आ रही बात, किसकी बनी होती है, एपिथेलियल टिश्यू। नेक्स्ट बात, इसके अंदर ब्लड वेसल्स और लिम्फ वेसल्स एब्सेंट रहेगी और रिच नर्व सप्लाई होगी, समझ में आ रही है बात, यानी कि मैंने बताया है लाइनिंग और कवरिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। इसके आगे चलते हैं अपन, टाइप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू, यानी कि एपिथेलियल टिश्यू भी कितने टाइप का होता है, समझ में आ रही है बात। सिंपल तरीके से आज जो जितने भी आपके डाउट है कि कौन सा तो स्ट्रेटिफाइड टिश्यू होता है, कौन सा स्क्वामस टिश्यू होता है, कौन सा ट्रांजिशनल टिश्यू होता है, बहुत सारे नाम सुने होंगे ना, वो आज क्लियर हो जाएंगे आपके, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप क्लियर होंगे जो भी आपके, ठीक है। देखते हैं एपिथेलियल टिश्यू। तो एपिथेलियल जो टिश्यू है वो दो टाइप का होता है। कितने टाइप का होता है? दो टाइप का होता है। कौन कौन सा? ठीक है, तो देखते हैं। फर्स्ट, फर्स्ट होता है simple epithelial, simple epithelial tissue. Second की बात करेंगे, सेकंड कौन सा होगा? Compound epithelial, epithelial tissue. समझ में आ रही है बात? यानी कि एपिथेलियल टिश्यू को अपन दो टाइप में पढ़ेंगे। अपन कितने टाइप में? दो टाइप में। First simple epithelial tissue, second कौन सा पढ़ेंगे? कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू पढ़ेंगे। ठीक है, अब देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या प्रेजेंट है। ठीक है, यानी कि क्या-क्या पढ़ेंगे इसके अंदर। जो सिंपल एपिथेलियल टिश्यू है यह रहेगा सिंगल लाइनिंग या single layer, single layer of cell. समझ में आ रही है बात? यानी सिंपल एपिथेलियल जो टिश्यू है वो कैसा टिश्यू है? सिंगल लेयर ऑफ सेल, यानी से-, जो, जो भी सेल का जो बना होगा ओनली सिंगल लेयर पाई जाएगी। कौन सी लेयर पाई जाएगी? सिंगल लेयर, एक ही लेयर प्रेजेंट होगी। और इसके अंदर कैसी होगी? मल्टी लेयर ऑफ सेल। अरे सेल की तो बनेगी ना लेयर, क्योंकि टिश्यू क्या है? ग्रुप ऑफ सेल, यानी सेल की मल्टी लेयर, एक दो से ज्यादा लेयर प्रेजेंट होगी किसके अंदर? कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू के अंदर। और इसके अंदर क्या रहेगी आपका? क्या? सिंगल लेयर ऑफ सेल पर, single layer of cell present होगी किसके अंदर? सिंपल एपिथेलियल टिश्यू के अंदर। अब देखते हैं अपन सिंपल को डिवाइड करते हैं या टाइप में डिवाइड करते हैं, तो इसका जो फर्स्ट सब टाइप है वो फर्स्ट होगा आपका squamous epithelial tissue, squamous epithelial tissue. अब समझने की कोशिश करना, जो स्क्वामस एपिथेलियम टिश्यू है, ठीक है, वो first type of the simple epithelial tissue है। ठीक है, इसके अंदर क्या देखने को मिलेगा अपन को? मैंने पहले ही बता दिया है कि ये जो ये वाला जो टिश्यू है वो सिंगल लेयर ऑफ सेल है। ठीक है, तो एक तो क्या प्रेजेंट होगी इसके अंदर? बेसमेंट मेम्ब्रेन। अरे बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी, समझ में आ रही है बात? बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी। और इस बेसमेंट मेम्ब्रेन पर ये टिश्यू, कौन सा टिश्यू? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू किस तरीके का होगा?
इस तरीके से ये टिश्यू आपको देखने को मिलेगा। इन फ्लैटेंड आपको ये टिश्यू, जो भी टिश्यू आपको फ्लैटेंड देखने को मिल रहा है, बेसमेंट मेम्ब्रेन देखने को मिल रही है और सिंगल लेयर देखने को मिल रही है सेल की, जैसे कि ये एक सेल, दो सेल, तीन सेल और चार सेल, ठीक है। यानी कि ये सेल सिंगल लेयर बन चुकी है और कैसी बन चुकी है, फ्लैटेंड बन चुकी है, फ्लैटेंड बन चुकी है। तो ये वाला कौन सा टिश्यू होगा, स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू होगा। समझ में आ रही है बात, ठीक है। ये क्या है, बेसमेंट मेम्ब्रेन, और ये सेल हो चुकी है। कौन सी सेल होगी अब, स्क्वामस सेल होगी। समझने की कोशिश करना, स्क्वामस सेल होगी, इस वजह से ये कौन सा टिश्यू होगा, स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू होगा, ठीक है। तो यानी कि ये लाइन लेयर हो चुकी है। समझ में आ रही है बात। बेसमेंट मेम्ब्रेन पर एक सिंगल लेयर है, फ्लैटेंड सिंगल लेयर है, उसको आप बोल रहे हो स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू बोल रहे हो आप, ठीक है। नेक्स्ट बात इसमें करते हैं टाइप के अंदर, second type cuboidal epithelial, cuboidal epithelial tissue. समझ में आ रही है बात, क्यूबोइडल एपिथेलियल टिश्यू। अब देखो क्यूबोइडल का मतलब क्यूब जैसा होगा, कैसा होगा, क्यूब जैसा होगा और सिंगल ही लेयर होगी। क्यों? क्योंकि ये किसके टाइप पढ़ रहे हैं अपन, सिंपल एपिथेलियल टिश्यू के टाइप पढ़ रहे हैं। इस वजह से क्या आपको याद रखना है इंपॉर्टेंट कि सिंगल लेयर प्रेजेंट होगी। इसके अंदर भी सिंगल लेयर प्रेजेंट है और इसके अंदर भी सिंगल लेयर प्रेजेंट होगी। तो सिंगल लेयर तो प्रेजेंट होगी, बट किसके ऊपर, बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर। ये जैसे कि मैंने बेसमेंट मेम्ब्रेन बना दी है, ठीक है, क्या बना दी है, बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन। अब बेसमेंट मेम्ब्रेन पर अब समझना सेल किस तरीके से प्रेजेंट होगी, क्यूब लाइक। कैसे, Cube like cube like cell present होगी, उस टिश्यू को आप बोलोगे क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू बोलोगे आप। समझ में आ रही है बात, कैसी कैसी सेल है, क्यूब जैसी। क्यूब कैसा बना होता है, इस तरीके का क्यूब बना होता है, उसको आप बोलोगे क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू बोलोगे आप, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन थर्ड, थर्ड आएगा आपका columnar, columnar epithelial, epithelial tissue, columnar epithelial tissue. अब समझने की कोशिश करना, इसके अंदर तो क्या है, क्यूब लाइक सेल प्रेजेंट है, इस वजह से क्या बोला गया है इसको, क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू। इसके अंदर किस तरीके की सेल प्रेजेंट होगी, ये बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है, बेसमेंट मेम्ब्रेन, और बेसमेंट मेम्ब्रेन पर सेल प्रेजेंट होगी। इसमें नाम क्या है, कॉल्यूमनार, यानी कॉलम जैसी सेल प्रेजेंट होगी, कॉलम लाइक सेल प्रेजेंट देखने को होगी है इसमें, इस तरीके की सेल इसमें देखने को मिलेगी। समझ में आई बात? मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे कि सिंपल एपिथेलियल जो टिश्यू है, ठीक है, वो किसका टाइप है, एपिथेलियल टिश्यू का, ठीक है, जो अपने दो टाइप देखे हैं अपने। तो फर्स्ट जो टाइप देख रहे हैं सिंपल एपिथेलियल में, वो क्या है, सिंगल लेयर ऑफ सेल है, यानी सेल की एक सिंगल लेयर प्रेजेंट है ओनली, ठीक है। तो इसमें भी जो सिंपल के जो टाइप है वो फर्दर तीन टाइप है। कौन कौन से टाइप है, squamous epithelial, second cuboidal epithelium, sorry हाँ, क्यूबॉइडल एपिथेलियम, उसके बाद में कॉल्यूमनार एपिथेलियम। स्क्वामस में बोला गया है कि सिंगल लेयर होगी, बट कैसी होगी वो, फ्लैटेंड होगी। कैसी होगी, फ्लैटेंड होगी, जैसे कि एक फर्श पे वो टाइल लगी होती है ना, वैसे ही होगी, ठीक है, टाइल की जैसे, टाइल लाइक शेप जैसी क्या होगी, सेल उसमें फ्लैटेंड होगी, फिक्स रहेगी, तो उसको बोलोगे आप स्क्वामस एपिथेलियल। इसके बाद में क्यूबॉइडल में आपकी एक ऐसी सेल होगी क्यूब जैसी, क्यूब लाइक सेल जैसी इसमें सेल प्रेजेंट होगी बेसमेंट मेम्ब्रेन में, उसको बोलोगे आप cuboidal epithelial. Next and last बोलोगे इसमें आप कोल्यूमिनार एपिथेलियम। कोल्यूमिनार एपिथेलियम में आपको देखने को मिल रही है बेसमेंट मेम्ब्रेन पे कॉलम जैसी क्या सेल इसमें देखने को मिल रही है, इस वजह से आप इसे क्या बोल रहे हो, कोल्यूमिनार एपिथेलियल टिश्यू बोल रहे हो। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट बात करते हैं अपन कंपाउंड एपिथेलियम टिश्यू की बात करते हैं, ठीक है। कंपाउंड एपिथेलियम टिश्यू किसका टिश्यू है, एपिथेलियल टिश्यू का टाइप है, ठीक है। इसके बाद में इसमें मैंने अपन क्या बताई है, एक मेन जो बात याद रखनी है, मल्टी लेयर प्रेजेंट है, एक दो से ज्यादा लेयर प्रेजेंट इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। जैसे इसके अंदर अपन बात करेंगे, यानी कंपाउंड एपिथेलियम जो टिश्यू है इसको भी फर्दर डिवाइड करेंगे अपन, तो फर्दर डिवाइड होगा वो बाय the, या बोल सकते हो अकॉर्डिंग ऑफ बेसमेंट मेम्ब्रेन। किसके अकॉर्डिंग, बेसमेंट मेम्ब्रेन के। इसके फर्दर दो टाइप आपको देखने को मिलेंगे, दो टाइप के टिश्यू इसमें भी देखने को मिलेंगे। जैसे कि अपन पहले बात करें कि बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन जो टिश्यू होगा, फर्स्ट बोलेंगे इसमें बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट। अरे दो टाइप भी कर सकते हैं, एक तो बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट और सेकंड में बात करेंगे अपन बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट।
समझने की कोशिश करना, अपन ने कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू को भी क्या कर दिया है, डिवाइड कर रहे हैं according to basement membrane, according presence of basement membrane and absent of basement membrane, ठीक है। यदि बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है, एब्सेंट है, समझने की कोशिश करना, बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है, एब्सेंट है, ठीक है, तो आपको क्या देखने को मिलेगी, जैसे कि ये बेसमेंट मेम्ब्रेन इसमें प्रेजेंट है, ठीक है, यदि ये बेसमेंट मेम्ब्रेन ना हो तो सेल कैसी होगी, स्ट्रेचिंग उसमें देखने को मिलेगी, स्ट्रेचिंग स्ट्रेच देखने को मिलेगा, खिंचाव उसमें देखने को मिलेगा। समझ में आ रही है बात? यानी कि बोल सकते हो इसके अंदर यदि बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट है, स्ट्रेचिंग देखने को मिलेगी, क्या देखने को मिलेगी, स्ट्रेचिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अंदर बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है, प्रेजेंट है, तो टाइट फिक्स हो जाएगी सेल, इस वजह से stretching, no stretching, no stretching, यानी स्ट्रेचिंग देखने को नहीं मिलेगी उसमें, ठीक है। और बात करते हैं, यदि बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट है, समझने की कोशिश करना, बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट है तो ऐसे टिश्यू को आप बोलोगे ट्रांजिशनल एपिथेलियल, एपिथेलियल टिश्यू। क्या बोलोगे आप, ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू। या एक और नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, एग्जाम में पूछा जा सकता है आपसे कि ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू तो बोल रहे हैं किस टाइप के टिश्यू को, जिसमें बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट है, और जो भी किसका टाइप है, कंपाउंड एपिथेलियम टिश्यू का टाइप है। नेक्स्ट बात, इसका दूसरा नाम है यूरोथीलियम, यूरोथीलियम टिश्यू। समझने की कोशिश करना, ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू को ही दूसरा नाम क्या दिया गया है, यूरोथीलियम टिश्यू। क्यों दिया गया है, क्योंकि जो ये टिश्यू है ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू, ये मेनली आपको प्रेजेंट या देखने को मिलेगा यूरिनरी ट्रैक्ट में, यूरिनरी ट्रैक्ट, ठीक है। एग्जाम्पल याद रखना है, यूरिनरी ब्लैडर, अरे यूरिनरी ब्लैडर, आप समझने की कोशिश करना, यूरिनरी ब्लैडर है जिसमें क्या देखने को मिल रहा है, किस टाइप के टिश्यू, ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू, जिसमें क्या देखने को मिलती है, स्ट्रेचिंग पावर। तो यानी कि जिसमें यूरिन कलेक्ट होता है तो स्ट्रेच होने की क्या होती है, इसमें पावर होती है, इस वजह से अमाउंट ऑफ यूरिन क्या होता है उसमें स्टोर हो सकता है, ठीक है। Urinary bladder, urethra and renal pelvic, समझ में आ रही है बात? तो अपन ने देखा है कि कंपाउंड एपिथेलियल जो टिश्यू है, ठीक है, उसको भी अपन ने डिवाइड कर दिया है बेसमेंट मेम्ब्रेन के वजह से, ठीक है। एक में तो बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है, एब्सेंट है, इस वजह से इस टाइप के टिश्यू को क्या बोला गया है, ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू। और सेकंड जो सेकंड टाइप है बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट के कारण उसमें स्ट्रेचिंग पावर देखने को मिलेगी, और स्ट्रेचिंग पावर देखने को मिलेगी तो फर्दर इसको तीन टाइप में डिवाइड किया जाएगा, same as simple epithelial tissue के, ठीक है। कैसे कैसे, स्क्वामस भी देखने को मिलेगा, सेकंड, सेकंड कौन सा मिलेगा, क्यूबोइडल भी देखने को मिलेगा, क्यूबोइडल, एंड लास्ट कॉल्यूमिनार भी देखने को मिलेगा। समझ में आ रही है बात? क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो क्लासिफिकेशन कराया है मैंने आपको कि जो एपिथेलियल टिश्यू है वो दो टाइप का होता है, सिंपल और कंपाउंड, ठीक है। सिंपल में मैंने बताया है आपको single layer of cell present होगी, जैसे कि ये बेसमेंट मेम्ब्रेन है, ठीक है, और बेसमेंट मेम्ब्रेन पे ये सिंगल लेयर है, बेसमेंट मेम्ब्रेन पे क्या है, सिंगल लेयर, ठीक है। यदि कंपाउंड की बात करेंगे तो कंपाउंड में क्या रहेगा, बेसमेंट मेम्ब्रेन रहेगी और सिंगल की जगह क्या रहेगी, मल्टी लेयर प्रेजेंट होगी। कैसे, जैसे कि मल्टी लेयर प्रेजेंट होगी, उसको बोलोगे आप कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू। और सिंपल में अपन ने तीन फर्दर टाइप देखे हैं, अभी डिटेल से पढ़ेंगे इनको। अभी तो मैंने क्या बताया आपको, क्लासिफिकेशन बताया है। अभी अपन सिंपल में भी क्या स्क्वामस को देखेंगे, कॉल्यूमिनार को भी देखेंगे, सॉरी क्यूबॉइडल को देखेंगे और कॉल्यूमिनार को भी देखेंगे। ऐसे ही सभी टिश्यू को अपन one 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 by one देखेंगे और कहाँ कहाँ पर बॉडी में ये प्रेजेंट होते हैं, फाउंड होते हैं, मिलते हैं अपन को, वो भी चीज इसमें देखेंगे, ठीक है। इसके बाद में अपन ने कंपाउंड भी देखा है, कंपाउंड में मल्टी लेयर है, बेसमेंट मेम्ब्रेन के कारण से इसको दो टाइप में डिवाइड किया गया है, जिसमें एब्सेंट है उसको ट्रांजिशनल बोला गया है, जिसमें प्रेजेंट है उसके फिर फर्दर तीन टाइप किए हुए हैं। उसके बाद में स्क्वामस, कॉल्यूमिनार और, समझ में आ रही है बात। और या एक चीज और बोल सकते हो, इसको आपने ट्रांजिशनल बोला है, क्या बोला है, ट्रांजिशनल बोला है by the absent of basement membrane. तो इसको आप क्या बोल सकते हो, इसको आप बोलोगे स्ट्रेटिफाइड टिश्यू। क्या बोल सकते हो, स्ट्रेटिफाइड टिश्यू। तो जो इसके अपन टाइप पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे stratified squamous, stratified columnar, stratified, वो क्यूबॉइडल। समझ में आ रही है बात? इस टाइप, इस, इस तरीके से इनके टाइप भी अपन देखेंगे आगे, ठीक है। अब चलते हैं, अभी तो क्लासिफिकेशन कराया है, इसके बाद अपन देखते हैं one by one squamous epithelial tissue के बारे में, फिर क्यूबॉइडल, या पहले देख लेते हैं इसका टोटल, फिर उसके बाद में इसको, ठीक है। I hope आपको ये क्लासिफिकेशन तो समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं अपन।
अब देखते हैं अपन कौन सा टिश्यू आता है, squamous epithelial, squamous epithelial tissue. समझ में आ रही है बात, कौन सा देख रहे हैं? Squamous epithelial tissue. तो आपको सबको पता है कि ये क्या होती है, ये कौन सा टिश्यू है? Single layer of cell, single layer of cell, ठीक है। सिंगल लेयर है किसकी? सेल की। और इसमें जो ये टिश्यू है इसमें closely fitted, closely fitted of cell, look like, look like, look like, look like tile या टाइल्स इन ए फ्लोर। समझने की कोशिश करना, क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि ऐसी सेल जो क्लोजली फिटेड होती है, look like as a tile in floor, tile जैसे कि फ्लोर में टाइल लगाते हैं ऐसे फिटेड रहती है, ऐसी सेल या ऐसे टिश्यू को आप कौन सा टिश्यू बोलोगे? आप स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू बोलोगे आप। समझ में आ रही है बात, कौन सा टिश्यू बोलोगे आप? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है। इसके बारे, इसके बाद में बात करते हैं ऐसे टिश्यू को, जैसे कि कैसा था वो, ये बेसमेंट मेम्ब्रेन, और बेसमेंट मेम्ब्रेन में इस टाइप की क्लोजली फिटेड, क्लोजली फिटेड क्या मिल रही है आपको? सेल देखने को मिल रही है। समझ में आ रही बात? और ये किस तरीके के देखने को मिल रही है, जैसे कि टाइल हो फ्लोर में, टाइल ऑन फ्लोर, इस तरीके के आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। इस तरीके की सेल को या बोल सकते हो स्क्वामस एपिथेलियल सेल को अनदर नाम बोला जाता है पेवमेंट, पेवमेंट टिश्यू, ठीक है। याद रखना है पेवमेंट टिश्यू किस टिश्यू को बोला जाता है, वो बोला जाएगा आपको स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू को। पेवमेंट टिश्यू का मतलब क्या होता है, एक प्रकार से वही है कि एक जैसे टाइल है वो फिट रहती है बिल्कुल सिंगल लाइन के अकॉर्डिंग, उस तरीके को क्या बोलते हैं अपन, पेवमेंट टिश्यू बोलते हैं। वो किसे बोला गया है, स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू को बोला गया है। अब इसके लोकेशन की बात कर लेते हैं, किसकी बात करते हैं, लोकेशन की, कि कहां कहां पर प्रेजेंट होता है। तो अब जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे मेनली वो पूछे जाते हैं प्रेजेंस से, ठीक है। यानी स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू कहां कहां प्रेजेंट होते हैं या कौन कौन से स्ट्रक्चर में ये प्रेजेंट होते हैं। तो समझने की कोशिश करना। फर्स्ट इसमें देखेंगे अपन lining of, lining of heart Blood vessels, lining of heart, blood vessels, lymph vessels, lining of heart, blood vessels, इन सब में क्या देखने को मिलेगा आपको? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू देखने को मिलेगा। और समझने की बात है कि इनमें ये जो टिश्यू देखने को मिलेगा उस जगह पे इस टिश्यू का नाम रहेगा एंडोथीलियम। समझ में आ रही है बात? क्या नाम होगा? एंडोथीलियम रहेगा। जैसे ये ब्लड वेसल्स है, क्या है, रेड से ड्रॉ करते हैं, ये ब्लड वेसल से जो लाइनिंग है वो किसकी प्रेजेंट होगी? वो प्रेजेंट होगी आपकी स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू की। समझ में आ रही है बात? ठीक है, स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू की लाइनिंग वो प्रेजेंट होगी, उसको क्या बोला जा रहा है? एंडोथीलियम बोला जा रहा है। ठीक है, ये क्या काम करेगी एंडोथीलियम? इसमें इसमें आपका कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का काम करती है। ठीक है, यानी कि बोल सकते हो ब्लड वेसल्स का कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन का काम कौन सी टिश्यू के द्वारा होगा? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू के द्वारा होगा। ठीक है, नेक्स्ट इसमें लोकेशन की बात करते हैं। Second, serous membrane, serous membrane, serous membrane present होती है, मैंने बता रखा है पिछली क्लासेस में भी आपको, जैसे pleura, pleura is a serous membrane, pericardium, pericardium, next peritoneum, peritoneum. समझ में आ रही है बात? सीरस मेम्ब्रेन जैसे प्लूरा, पेरिकार्डियम और पेरिटोनियम, ये सब क्या है? सीरस मेम्ब्रेन है। ठीक है, और ये किसकी बनी होती है? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है। और इस जगह पर इनको क्या बोला जाएगा? इनको बोला जाएगा मीजोथीलियम। क्या बोला जाएगा? मीजोथीलियम। समझ में आ रही है बात? क्या बोला जाएगा? मीजोथीलियम। नेक्स्ट बात करते हैं और कहां पर प्रेजेंट होगी, तो आपको याद रखना है alveoli, alveoli of lungs, alveoli of lungs. ठीक है, और कहां पर प्रेजेंट होगी?
ये जैसे कि आप नेफ्रॉन आपने स्ट्रक्चर पढ़ी होगी तो समझने की कोशिश करना, ये जो है उसको बोला जाता है बोमन कैप्सूल। क्या बोला जाता है? बोमन कैप्सूल, ठीक है। तो और कहां पर प्रेजेंट होगी? बोमन कैप्सूल, यानी कि बोला जा सकता है कि ये जो बोमन कैप्सूल है वो किसका बना होता है? स्क्वामस एपिथेलियम टिश्यू का, ठीक है। मैं ओनली बोमन कैप्सूल की बात कर रहा हूं, न कि ये ट्यूबुल्स की, ट्यूबुल्स और किसी टिश्यू की बनी होती है, ठीक है। तो जब वो आएगा वो बताएंगे। तो एल्वोलाई ऑफ लंग्स और बोमन कैप्सूल, और उसके बाद में और क्या बना रहेगा इसमें, और आप बात करोगे inner surface of tympanic membrane. समझ में आ रही है बात? Inner surface of tympanic membrane, ठीक है। ये सब जगह पर यानी कि ये सब ऑर्गन में कौन सा टिश्यू प्रेजेंट होता है? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू प्रेजेंट होगा। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं इसके फंक्शन की। ये वाली टिश्यू का फंक्शन क्या रहेगा, ठीक है। तो फंक्शन तो आपको पता है, ये भी जो ऑर्गन के फंक्शन होंगे, जिस ये सब ऑर्गन किसके बने? स्क्वामस एपिथेलियल, तो इनके जो फंक्शन होंगे same as function of squamous epithelium. तो जैसे कि एक दो फंक्शन लिख लेते हैं, ओस्मोसिस, अरे ओस्मोसिस देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट डिफ्यूजन, डिफ्यूजन, फिल्ट्रेशन देखने को मिल रहा है ना, फिल्ट्रेशन। और क्या बोल सकते हो, और बोल सकते हो सिक्रेटरी, ठीक है। ये सब फंक्शन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि ओस्मोसिस, डिफ्यूजन, फिल्ट्रेशन, ये सब चीज, जैसे बोमन का, बोमन कैप्सूल है वो फिल्ट्रेशन का काम करेगी, ठीक है। एल्वोलाई में डिफ्यूजन देखने को मिलेगा आपको, डिफ्यूजन प्रोसेस जो मैंने आपको बताई थी आपको, ठीक है। ये सब प्रोसेस आपको देखने को मिलेगी। सिक्रेटरी फेज देखने को मिलेगा, सिक्रेशन देखने को मिलेगा, जैसे कि ब्लड वेसल्स के थ्रू, ब्लड वेसल्स की जो लाइनिंग है वो उसके द्वारा सिक्रेशन होंगे, क्लोटिंग फैक्टर, ये सब जैसे कि एक्सेट्रा, वो सब सिक्रेशन जैसे देखने को मिलेगा, ओस्मोसिस देखने को मिलेगा। तो ये सब फंक्शन आपको किसके देखने को मिल रहा है? स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू के। समझ में आ रही है बात? अब देखते हैं अपन, यानी सिंपल एपिथेलियल टिश्यू में जो अपन ने देखा है, जैसे कि बात करते हैं सिंपल एपिथेलियल, एपिथेलियल टिश्यू में अपन ने ओनली वन या एक टाइप देखा है। फर्स्ट जो देखा है वो है स्क्वामस एपिथेलियम देखा है, स्क्वामस देखा है। अब जो देखेंगे अपन वो देखेंगे क्यूबोइडल, क्यूबोइडल एपिथेलियल, एपिथेलियल एंड उसके बाद में देखेंगे कोल्यूमिनार एपिथेलियल। समझ में आ रही है बात? कोल्यूमिनार एपिथेलियल, ठीक है। तो बात कर लेते हैं क्यूबोइडल की। तो आपको पता है ये जो टिश्यू है ये भी सिंगल लेयर स्ट्रक्चर होगा और कैसी सेल होगी? क्यूब लाइक सेल होगी, सेल होगी। कैसी सेल होगी? यानी बोल सकते हो सिंगल होगी, सिंगल लेयर ऑफ सेल। कैसी सेल? क्यूब लाइक सेल। समझ में आ रही बात? क्यूब लाइक सेल होगी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं लोकेशन की, कहां कहां पर प्रेजेंट होगा। तो आपको क्यूबोइडल में याद रखना है जो क्यूबोइडल है वो कवर या covering surface of ovary and testis, ovary and testis. समझ में आ रही है बात? ओवेरी एंड टेस्टिस की जो कवरिंग सरफेस है वो किसकी बनी होती है? क्यूबोइडल एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है, ठीक है। और इसके अंदर ही जो ओवेरी और टेस्टिस के अंदर जो क्यूबोइडल एपिथेलियल टिश्यू है उसको बोला जाएगा जर्मिनल, जर्मिनल, जर्मिनल लेयर। क्या बोला जाता है? जर्मिनल लेयर। समझ में आ रही है बात? जर्मिनल लेयर, जिससे आगे जाके आपको पता है फॉर्मेशन होगा ओवम एंड स्पर्म का। समझ में आ रही है बात? जैसे कि ओवम का होगा ओवेरी से, स्पर्म का होगा टेस्टिस से, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि क्यूबोइडल एपिथेलियम सेल या क्यूबोइडल एपिथेलियम टिश्यू और कहां पर प्रेजेंट होंगे, तो आपको याद रखना है आई पार्ट पर, आई पार्ट या पार्ट्स ऑफ आई। जैसे कि एग्जाम्पल में आपको याद रखना है लेंस, लेंसेज, लेंसेज, और क्या याद रखना है आपको? रेटिना, रेटिना, और याद रखना है आइरिस, आइरिस, और क्या याद रखना? सीलियरी बॉडी, सीलियरी बॉडी। यानी बोल सकते हो आप कि जो, अ, कोलिमनार है, जो सॉरी क्यूबोइडल एपिथेलियल जो टिश्यू है वो ओवेरी और टेस्टिस में तो देखने को मिल रहा है, वहां पर इसको जर्मिनल लेयर बोला जा रहा है और ओवम और स्पर्म का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, ठीक है, या प्रोडक्शन देखने को। नेक्स्ट जो आई पार्ट के अंदर या सॉरी आई के अंदर बहुत से मेनी पार्ट है वो किसके बने होते हैं? क्यूबोइडल एपिथेलियल टिश्यू के बने होते हैं। जैसे कि याद रखना है आपको क्या? लेंस, जैसे रेटिना, आइरिस और सीलियरी बॉडी। समझ में आई बात? नेक्स्ट इसके बाद में और बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें और किस में पाया जाएगा? रीनल ट्यूबुल्स, रीनल ट्यूबुल्स, यानी कि अभी मैंने बताया है बोमन कैप्सूल तो किसका बना होता है, बोमन कैप्सूल तो बना होगा आपका स्क्वामस एपिथेलियल का, और बाकी का जो ये रीनल ट्यूबुल्स है वो यानी कि बोल सकते हो ये ट्यूबुल्स वगैरह जो स्ट्रक्चर है वो किसकी बनी होती है, क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है। समझ में आ रही है बात। उसके बाद में आप बात करोगे secretory, secretory part of gland. समझ में आ रही है बात। सिक्रेटरी पार्ट ऑफ ग्लैंड किसका बना होता है, क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू का। तो इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, आपको याद रखना है secretory part of the gland किसकी बनी होती है या किसका बना होता है, क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू का। रीनल ट्यूबुल्स किसकी बनी होती है, क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू। नेक्स्ट बात करें आई के ये पार्ट याद रखना ना, यानी कि पूछा जा सकता है रेटिना, रेटिना किसका बना होता है, तो आपको याद रखना है क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू का, ठीक है। नेक्स्ट लेंस, आइरिस, ये सब भी याद रख लेना। और पूछा जाए आपसे जर्मिनल एपिथेलियल लेयर है वो किसकी बनी होती है, वो होती है क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू की बनी होती है, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं अपन कोलिमनार एपिथेलियल टिश्यू। तो ये तो क्यूब लाइक था, और ये कैसा होगा, इसमें किस तरह, किस टाइप की सेल पाई जाएगी, इसमें पाई जाएगी आपको, अ, pillar like shape, pillar like cell, या बोल सकते हो आप सिलेंडर लाइक सेल प्रेजेंट होगी, और सिंगल लेयर प्रेजेंट होगी इसके अंदर भी। कैसी होगी, single layer, single layer present होगी, ठीक है। क्योंकि ये कौन सा है, सिंपल के टाइप पढ़ रहे हैं अपन, सिंपल एपिथेलियल के टाइप पढ़ रहे हैं, इस वजह से single layer of tissue present होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो बात करें इसके अंदर बात करते हैं तो लाइनिंग ऑफ कहां पर प्रेजेंट होगा, lining of, lining of most of digestive या बोल, हाँ, डाइजेस्टिव सिस्टम। जैसे एग्जांपल में याद रखोगे आप स्टमक एंड इंटेस्टाइन, क्या याद रखोगे, स्टमक और इंटेस्टाइन। समझ में आ रही है बात। नेक्स्ट लाइनिंग ऑफ यूटेरस, क्या याद रखोगे इसमें, lining of uterus. Lining of uterus भी किसका बना होता है, क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू का बना होता है। समझ में आ रही है बात। तो क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू, सॉरी यानी लाइनिंग ऑफ स्टमक एंड इंटेस्टाइन तो ये कोलिमिनार एपिथेलियम, और लाइनिंग ऑफ यूट्रस किसका है, क्यूबिडल, सॉरी हाँ कोलिमिनार और क्यूबिडल अलग है, ठीक है। क्यूबिडल का क्या है, किस किस में है वो मैंने बताया है, सिक्रेटरी पार्ट ऑफ ग्लैंड, ठीक है, एक्सेट्रा, जो ओवेरी यानी टेस्टिस है इसमें जो भी है कवरिंग वो किसकी बनी होती है, क्यूबिडल की। और कोलिमिनार अलग है, कोलिमिनार में किस किस में प्रेजेंट होगा, वो होगा डाइजेस्टिव सिस्टम में, जैसे कि आपको स्टमक और इंटेस्टाइन की लाइनिंग, और लास्ट इसमें क्या देखना हो, यूट्रस की जो लाइनिंग है वो भी इसमें देखने को मिल रही है, ठीक है। नेक्स्ट जो एपिथेलियल टिश्यू के अंदर आता है वो अभी अपन ने पढ़ा है, जैसे कि एपिथेलियल टिश्यू, एपिथेलियल टिश्यू दो टाइप में पढ़ा है। फर्स्ट है क्या, सिंपल एपिथेलियल टिश्यू, और सेकंड कौन सा बताया था मैंने आपको, कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है। अब जो बात करेंगे वो बात करेंगे अपन कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू की। किसकी बात करेंगे, कंपाउंड की। तो बोर नहीं होना है क्लास में, कंपाउंड की बात करते हैं। कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू, तो मैंने बताया था कंपाउंड जो एपिथेलियल टिश्यू है वो दो टाइप का होता है, ठीक है। कितने टाइप का बताया था मैंने आपको, दो टाइप का, ठीक है। कैसे बताया था कि बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन एक में क्या थी, एब्सेंट, क्या थी, बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट, और एक में क्या थी, बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट। समझ में आ रही है बात, ठीक है। जैसे कि अब थोड़े डायग्राम बना लेते हैं छोटा सा। इस टाइप की सेल प्रेजेंट होगी, लुक लाइक इस टाइप की सेल प्रेजेंट होगी, तो उसको आप बोलोगे, आप क्या नाम बोलोगे, transitional, transitional epithelial tissue, transitional epithelial tissue. अब इसके अंदर देख लीजिए बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है, एब्सेंट है। क्या है इसके अंदर, basement membrane absent, absent basement membrane. समझ में आ रही है बात। नेक्स्ट अपन जैसे बात कर लेते हैं, इसके अंदर आपको क्लियरली क्या दिखेगी, बेसमेंट मेम्ब्रेन आपको दिखेगी, ठीक है।
और मल्टी लेयर तो आपको पता है मल्टी लेयर होगा ये, क्यों होगा? क्योंकि कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू है तो मल्टी लेयर आपको देखने को मिलेगा, यानी सेल की बहुत सारी लेयर इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसके अंदर क्या होगी? Basement membrane, basement membrane present है, ठीक है। तो ये कौन सा टिश्यू होगा? ये आपका होगा stratified, stratified tissue, stratified tissue बोलोगे आप, या स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। समझ में आ रही है बात? तो बेसमेंट मेम्ब्रेन इसमें क्या है? प्रेजेंट है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अभी मैंने आपको बताया था क्लासिफिकेशन में कि ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रखना है यूरोथीलियम, यूरोथीलियम के नाम से भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये जो टिश्यू है वो किस में प्रेजेंट होगा? यूरिनरी ट्रैक्ट में प्रेजेंट होगा, ठीक है। और यूरिनरी ट्रैक्ट में प्रेजेंट होगा और इस टिश्यू की क्या खासियत होगी, क्या खास बात होगी? इसमें स्ट्रेचिंग पावर देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि इसमें बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है? एब्सेंट है। तो एक चीज और लिख सकते हैं, स्ट्रेचिंग प्रेजेंट, अरे स्ट्रेचिंग प्रेजेंट होगी इसमें, ठीक है। और इसमें लिख सकते हैं स्ट्रेचिंग एब्सेंट। क्यों होगी स्ट्रेचिंग एब्सेंट? क्योंकि इसके अंदर बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। समझ में आ रही है बात? और इसके अंदर स्ट्रेचिंग प्रेजेंट होगी, क्यों? क्योंकि इसके अंदर बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है? एब्सेंट है, ठीक है। इस वजह से ये वाले टिश्यू क्या हो सकते हैं? एक्सपांड हो सकते हैं, स्ट्रेचिंग वाली पावर, पावर रहेगी इसके अंदर, ठीक है। और ये जो टिश्यू है वो आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलता है, एग्जाम्पल में आपको याद रखना है, जैसे कि यूरिनरी ट्रैक्ट तो याद रखना ही है आपको, यूरिनरी ट्रैक्ट, ठीक है। उसके बाद में यूरिनरी ब्लैडर इसी में आ जाएगा वैसे, ठीक है, एक्सेट्रा। इसमें क्या देखने को मिलेगा? ट्रांजिशनल एपिथेलियल टिश्यू आपको देखने को मिलेगा। समझ में आ रही है बात? नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन कौन सी, स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियल टिश्यू की बात कर लेते हैं, जो कि पार्ट है किसका? कंपाउंड एपिथेलियल टिश्यू का, ठीक है। बात करते हैं अपन stratified, stratified epithelial tissue. Stratified epithelial जो टिश्यू है, ठीक है, वो आपको याद रखना है कितने टाइप का है। मैंने तीन टाइप इसमें भी बताए थे आपको, स्क्वामस, कॉलमनार, क्यूबोइडल, ठीक है। तो इसमें भी फर्स्ट अपन देखेंगे, वो देखेंगे स्क्वामस।
squamous epithelial tissue, sorry squamous stratified बोलोगे आप, साथ में क्या बोलोगे, क्योंकि स्क्वामस एपिथेलियल बोल दोगे तो सिंपल में चल जाएगा, तो स्क्वामस स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियल या डायरेक्ट बोल देते हैं टिश्यू, एपिथेलियल तो पढ़ ही रहे हैं अपन, ठीक है। तो क्या पार्ट होगा, यानी कि क्या टाइप होगा इसका, फर्स्ट स्क्वामस स्ट्रेटिफाइड टिश्यू, या इसको ऐसे बोलते हैं स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस टिश्यू की बात करते हैं तो इस टिश्यू को अपन दो टाइप से पढ़ेंगे, इसको भी एक होगा keratinized stratified, stratified squamous epithelial tissue, समझ में आ रही है बात। और एक होगा non keratinized, non keratinized stratified, stratified epithelial tissue. समझ में आ रही है बात? इतना लंबा जा रहा है बट समझना है स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि आपको पता है छोटी सी कमजोरी समझने की कोशिश करना। आप जैसे कि सोचते होंगे बहुत से ने एग्जाम दिया होगा जो अभी पढ़ रहे हैं मुझसे, ठीक है, कि एग्जाम दिया होगा और एग्जाम के बाद में एक नंबर दो नंबर से रह रहे हैं, ठीक है। तो क्यों रह रहे हैं? क्योंकि जो छोटी-छोटी बारीकी चीज है वो आप छोड़ देते हो, ठीक है। तो बारीकी चीज को भी पकड़ के चलना है, ठीक है, क्योंकि छोटी-छोटी चीजें ही आगे बड़े काम करती है। समझ में आ रही है बात? तो इसके अंदर अपन देख रहे हैं कि जो स्क्वामस स्ट्रेटिफाइड जो एपिथेलियल टिश्यू है उसको भी अपन ने दो टाइप में डिवाइड कर दिया है, फर्दर डिवाइड कर दिया है, यानी keratinized stratified squamous, non keratinized, ठीक है। केराटिनाइज्ड का मतलब होगा, केराटिनाइज्ड का मतलब keratin, keratin protein, keratin protein क्या होगी, प्रेजेंट होगी। समझ में आ रही है बात? केराटिन प्रोटीन क्या होगी, प्रेजेंट होगी, और इसके अंदर केराटिन, केराटिन एब्सेंट देखने को मिलेगी। समझ में आ रही बात? सिंपल सी बात है, सिंपल सिंपल चीज चल रही है अपन। केराटिनाइज्ड मतलब केराटिन प्रोटीन प्रेजेंट है, नॉन केराटिनाइज्ड मतलब केराटिन नहीं प्रेजेंट है, ठीक है। यदि इसके अंदर बात करिए अपन, ठीक है, तो एग्जाम्पल में यानी कहां कहां प्रेजेंट होगा, तो इसके अपन बात करते हैं जैसे कि स्किन, हेयर, नेल, समझ में आ रही है बात? स्किन, हेयर, नेल, ये सब में कौन से टिश्यू प्रेजेंट होंगे? Keratinized stratified squamous epithelial tissue present होंगे, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं नॉन केराटिनाइज्ड, जिसमें केराटिन प्रोटीन क्या है, एब्सेंट है, तो आपको याद रखना है mucosal, mucosal lining of GIT, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। समझ में आ रही है बात? यानी कि बोल सकते हो आप, या जीआईटी की जगह आप डायरेक्ट लिखोगे म्यूकोसा या माउथ, क्या लिखोगे आप? ओनली माउथ लिखोगे, यानी म्यूकोजल लाइनिंग ऑफ माउथ, ठीक है। वो किसकी प्रेजेंट, किस, कौन से टिश्यू की प्रेजेंट होगी? Non keratinised stratified squamous epithelium, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें देखेंगे तो आप बोलोगे इसमें lining of vagina, cervix, lining of vagina and cervix भी इसमें याद रखोगे, ठीक है। यानी कि बोल सकते हो आप वेजाइनल लाइनिंग, और क्या और क्या याद रख सकते हो आप इसमें? कवरिंग ऑफ टंग, ठीक है, लास्ट कंजक्टिवा ऑफ आई। आई का जो कंजक्टिवा है वो किसका बनाता है? Non keratinised stratified squamous epithelium का। ये याद रखना है क्योंकि अभी मैंने आई के पार्ट जो पढ़ाए थे वो किस सेल के सॉरी किस टिश्यू के बने होते हैं वो भी बताया था मैंने आपको। तो कंजक्टिवा ऑफ आई किसके बने होते हैं वो आप बात करोगे नॉन केराटिनाइज्ड एपिथेलियल टिश्यू के बने होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट बात है वो आपको याद रखनी है, ये जो दोनों, दोनों टाइप है किसके, स्क्वामस एपिथेलियल टिश्यू के, ठीक है। ये क्या करेंगे, first line, first line of defence, defence mechanism, defence mechanism यानी बॉडी को first line defence mechanism provide करेंगे, ठीक है। सबसे पहले जैसे स्किन हुआ, स्किन कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म बाहर से नहीं आने देगा, ठीक है। नेल, हेयर ये सब, और इसके बाद में म्यूकोजल कवरिंग, ये सब क्या है, फर्स्ट लाइन, फर्स्ट लाइन क्या है, डिफेंस मैकेनिज्म अपन को देखने को मिलेगा, या बोल सकते हो first line defence power provide करेंगे अपन को। समझ में आ रही है बात? यानी कि बोला जाता है फर्स्ट लाइन डिफेंस मैकेनिज्म के अंदर सबसे पहले स्किन को बोला जाता है, क्या होता है, स्किन को बोला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इसी के अंदर बात करते हैं अपन स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियल टिश्यू के अंदर पढ़ा है अपन ने स्क्वामस एपिथेलियम, इसके बाद में दो टिश्यू और बचते हैं इसके अंदर, वो बचते हैं कॉल्यूमिनार स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम और क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल बचते हैं, ठीक है। कौन कौन से बचते हैं?
Cuboidal stratified stratified epithelial tissue. समझ में आ रही है बात? ठीक है, यानी कि क्यूबोइडल स्ट्रेटिफाइड, यानी क्यूबोइडल क्यूब जैसी इसमें क्या देखने को मिलेगी आपको, आ, वो स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। सेम है जैसे कि अपन ने सिंपल में पढ़े हैं वैसे ही है, बट इसमें चेंज यह है कि मल्टी लेयर देखने को इसमें मिलेगी। कितनी लेयर? मल्टी लेयर, या दो से ज्यादा लेयर इसमें देखने को मिलेगी। ठीक है, इसके अंदर आप बात करोगे जैसे कि क्यूबोइडल की बात करते हैं तो लोके फाउंड देखने को मिलता है कौन कौन सी जगह पर, तो आपको मेनली याद रखना है duct of gland, duct of glands, यानी कि जो ग्लैंड्स है उनकी डक्ट। अब आपको पता है कि डक्ट कौन से ग्लैंड में पाई जाती है, यानी जितनी भी वो जैसे कि बोल सकते हो दो टाइप की ग्लैंड होती है, ठीक है, दो टाइप के ग्लैंड में जिसमें डक्ट पाई जाती है और एक होती है डक्ट नहीं पाई जाती। एंडोक्राइन जो ग्लैंड होती है उसमें डक्ट प्रेजेंट नहीं होती है और एक्सोक्राइन जो ग्लैंड होती है उसमें डक्ट प्रेजेंट होती है। ठीक है, जैसे कि एक्सोक्राइन के अंदर आप बोल सकते हो सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, और भी एक्सेट्रा जितनी भी ग्लैंड है, लीवर भी एक प्रकार की क्या है, वो क्या बोल सकते हैं, एक्सो एक्सोक्राइन ग्लैंड है। ठीक है, इनकी जो ग्लैंड है वो बनी होगी किससे, stratified strati sorry columnar sorry cuboidal stratified epithelium tissue की। ठीक है, नाम थोड़े अटपटे हैं बट याद रखने पड़ेंगे आपको। ठीक है, इसके अंदर लास्ट आता है कौन सा, columnar stratified, columnar stratified epithelial tissue, columnar stratified epithelial tissue आता है। ठीक है, इसमें ओनली आपको क्या याद रखना है, लेरिंग्स, लेरिंग्स याद रखना है, और क्या याद रखना है, यूट्रस एक्सेट्रा, ये सब याद रखना है किसके अंदर, कोल्यूमिनार स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियल टिश्यू के अंदर। ठीक है, यानी कोल्यूम जैसी स्ट्रक्चर पाई जाएगी, इसमें स्ट्रेटिफाइड यानी स्ट्रेटिफाइड होगा, ठीक है, यानी बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी, ठीक है, और उसके बाद में क्या है, मल्टी लेयर इसमें देखने को मिलेगी। ठीक है, और एक नाम और लिख सकते हो एपीग्लोटिस, इंपॉर्टेंट एपिग्लोटिस। एपिग्लोटिस भी किसका बना होता है, कोलिमिनार स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियल टिश्यू का बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट एंड लास्ट जो बात करेंगे अपन, वो बात करेंगे लास्ट बात करके अपन क्लास को एंड करते हैं कि जैसे कि अभी तो अपन ने क्या पढ़ा है, BODY TISSUE में ओनली वन टिश्यू पढ़ा है, वो है एपिथेलियल टिश्यू। कौन सा टिश्यू पढ़ा है? एपिथेलियल टिश्यू कंप्लीट पढ़ा है, जिसमें अपन ने बहुत सारे टाइप देखे हैं, इसके अंदर सब टाइप देखे हैं, कौन कौन से टाइप होते हैं। स्क्वामस होता है, सॉरी एपिथेलियल टिश्यू में सबसे पहले अपन ने सिंपल देखा है और उसके बाद में कौन सा देखा है, कंपाउंड देखा है, ठीक है। सिंपल में अपन ने सिंपल क्यों बोला है, क्योंकि वो सिंगल लाइन प्रेजेंट है, उसमें सिंगल लाइन किसकी, सेल की सिंगल लाइन होती है तो उसको सिंपल बोला है। यदि मल्टी लाइन होती है, मल्टी लेयर होती है तो उसको आप कंपाउंड बोलते हो, ठीक है। उसके बाद में सब टाइप किए है अपने सिंपल के, तो स्क्वामस किया है और कॉल्यूमिनार किया है और क्यूबोइडल किया है, ठीक है। उसके बाद में देखा है अपन ने, उसको भी सब टाइप किया था बेसमेंट मेम्ब्रेन के बेसिस पे कि बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट है तो उसको स्ट्रेटिफाइड बोला गया है, बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट है तो उसको क्या बोला गया है, ट्रांजिशनल बोला गया है। और ट्रांजिशनल का एक नाम और बताया मैंने आपको, यूरोथीलियम बताया है, ठीक है, याद रखना है, ठीक है। और ये आपका पहला एक टिश्यू कंप्लीट होता है। उसके बाद में नेक्स्ट क्लास के अंदर अपन देखेंगे कौन सा टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू देखेंगे, ठीक है। जब तक के लिए thank you very much.